स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो camera Tuesday में। आज हम लोग बात करेंगे एक ऐसे सवाल के बारे में जो लोग अगर आप पूछ रहे हैं तो आप Photography ठीक से नहीं कर रहे हैं, यानी कि गलत सवाल जो आपको कभी नहीं पूछना चाहिए। वो सवाल पूछने का सीधा मतलब है कि आप मिस कर चुके हैं, आप हेरा चुके हैं। तो इसे समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहला सवाल होता है कि आप किसी से ये पूछें कि कौन सी कंपनी खरीदें, और यहाँ पे इस सवाल का सीधा ये मतलब होता है आप ये मान के चल रहे हो कि कोई एक सही जवाब आने वाला है, वो नहीं होने वाला, क्योंकि कोई भी कंपनी गोल्डन कंपनी नहीं है। यानी कि जैसे मुझे सोनी काफ़ी पसंद है, तो ऐसा नहीं है कि सोनी में कोई फॉल्ट नहीं है, बहुत सारे हैं, बहुत सारा है अगर आप खोजना चाहें तो। और ऐसा भी नहीं है कि कैनन में कोई फॉल्ट नहीं है, ऐसा नहीं है कि आपका नाइकॉन में कुछ ऐसा नहीं है, हर कंपनी में कुछ ना कुछ अप और डाउन होता है। तो हिसाब यही समझिए कि वो आपको बैलेंस करना पड़ता है, क्योंकि अगर आप Nikon, Sony, Canon, Panasonic, Fuji लेते हैं, ये सारे के सारे काम करते हैं, तभी ये सब बिक रहे हैं, सब के सब काम कर रहे हैं और सब के सब गुड इनफ है। हाँ, कुछ कुछ आराम से हो सकता है, जैसे कि नाइकॉन का टॉप मॉडल आपको काफ़ी अच्छा ऑटो फोकस दे सकता है, कैनन का आपको बहुत अच्छा वीडियो फंक्शन दे सकता है, सोनी का बहुत अच्छा ओवरऑल पैकेज दे सकता है, लेकिन काम ये सब करेंगे, काम आपका फूजी एक्स टी फोर भी काम करेगा। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि काम आपके ये सारे कंपनीज के camera करेंगे और हाँ, सब काफ़ी अच्छा करेंगे। आज के टाइम में ऐसा कोई भी camera कंपनी नहीं बचा है जो कि शुद्ध टट्टी आपको दे। तो हिसाब ये रहता है कि काम सब करेगा, लेकिन हिसाब ये होता है कि आपको ये समझना पड़ेगा कि एक्सेल हर camera कंपनी का एक तो एक्सेल पॉइंट होता है कि भैया इसमें हम बम बम है, और रहा बात कि उसमें वो एक्सेल है लेकिन कुछ कुछ और चीज़ में वो साइड इफेक्ट है, उसमें वो लटकता है। तो बात होता है कि आपको बैलेंस करना होता है कि आपको क्या चाहिए, इसीलिए ये समझना बहुत ज़रूरी है। और ये दिखाता है कि आपको खुद की समझ नहीं है कि आप करना क्या चाहते हो। जैसे अगर आपको खुद की समझ हो जाए कि मैं ये ये चाहता हूँ, तो ये सारी कंपनी नहीं दिखेगी आपको, आपको दिखेगा भैया मैं जो जो चाह रहा हूँ नाइकॉन करता है, बाकी सब जाए तेल लेने, मेरे को लेना देना, ऐसा नहीं कि बाकी सब खराब है, बस आपको जो चाहिए वो नाइकॉन दे रहा है। फिर होता है कि कुछ लोगों को नहीं यार मेरे को जो चाहिए कैनन दे रहा है, बल्ले बल्ले। कुछ लोगों को यार जो मुझे चाहिए वो सोनी दे रहा है। तो ये हिसाब आपको लगाना पड़ेगा और ये हिसाब लगाने के लिए आपको अपने आप से बात करनी पड़ेगी ठंडे दिमाग से कि भैया मैं चाहता क्या हूँ, मेरा camera कंपनी या जो इक्विपमेंट है वो क्या दे मुझे। कुछ लोगों का देखो भैया सोनी अच्छा है लेकिन उसका दाम बहुत ज़्यादा आ रहा है, मैं नाइकॉन पसंद करूँगा। कुछ लोग कहते देखो भैया मैं कैनन के ई एफ सिस्टम में बहुत खर्च कर चुका हूँ, तो कैनन आर सीरीज में कूदना मेरे लिए ज़्यादा प्रॉफिटेबल है, क्योंकि सिर्फ एक अडाप्टर लगा के मैं आराम से काम कर सकता हूँ। समझ रहे हैं, मतलब हर का कुछ फ़ायदा कुछ नुकसान होगा। और कुछ लोगों का देखो यार मुझे जॉय टाइप फीलिंग लेना, मुझे ओल्ड एनालॉग camera वाला फीलिंग अच्छा लगता है, वो आराम से फूजी ले लिए। कुछ लोग का नहीं देखो यार मैं मैनुअली वीडियो सारा शूट करता हूँ, ऑटो फोकस मुझे ज़रूरत नहीं है, लेकिन मुझे खूब सारी settings चाहिए, खूब सारे एकदम मैं गहराई में उतर के गहरी गहरी बातें करना चाहता हूँ वीडियो settings के साथ, तो आप लुमिक्स का camera ले सकते हैं, पैनासोनिक में बहुत अच्छे अच्छे वीडियो फंक्शंस उसमें मिलते हैं। तो हिसाब समझना ज़रूरी होता है कि camera कंपनी ये कभी मत पूछिए कौन सा है, आप अपने हिसाब को ठंडे से समझिए कि मैं क्या चाहता हूँ, और गारंटी मेरी है कि सिर्फ एक ही camera कंपनी उसको पूरी तरह से सूट कर पाएगा।
मैं जैसे जब बोलता हूँ कि सोनी काफ़ी लोगों को सूट करेगा तो इस एवरेजिंग करके बता रहा हूँ, क्योंकि अगर आप नहीं बता पा रहे हो तब मैं बोलता हूँ ये ले लो, क्योंकि आपको खुद के नहीं पता। अगर आपको खुद का पता है, जैसे काफ़ी लोगों का है कि देखो भैया हम रॉ फोटो में बहुत ज़्यादा छेड़खानी नहीं करेंगे, मेरे पास उतना टाइम नहीं है, मैं जेपेग ही दे देता हूँ, जो कि काफ़ी सारे शादी में आपको मिलेगा कि सीधे जेपेग दिया जा रहा है। तो वहाँ पे काफ़ी लोग आपको नाइकॉन यूज़ करते थे, क्योंकि नाइपॉक नाइकॉन का जेपेग इंजन का जो कलर रेंडिशन है वो काफ़ी लोगों को पसंद आता है। आप आराम से रॉ किसी भी camera का निकाल के अच्छा बना सकते हैं, लेकिन होता ना कि वो एक स्टेप है, टाइम खाएगा। क्या आपके पास वो टाइम है? है तो कीजिए, नहीं है तो नाइकॉन से लीजिए। कुछ लोगों को नहीं यार देखो कैनन का है यार, उसी का हमको कलर साइन पसंद आता है या उसका वीडियो फंक्शंस मुझे पसंद आता है, आप उसको ले सकते हैं, सबका है। कुछ लोग है यार मेरे को छोटा हल्का फन टाइप चाहिए, आप फूजी ले सकते हैं। कुछ लोग का है कि मैं एकदम, एकदम camera सिनेमाटोग्राफर के लेवल पे जाना चाहता हूँ, आप आराम से सोनी ले सकते हैं। कुछ को यार मेरे को काफ़ी अच्छा ऑलराउंड लेना है, सोनी ले सकते हैं। तो इसीलिए ये सवाल कभी मत पूछिए कौन सा कंपनी खरीदना है। आप अपने आप को ठंडे दिमाग से सोचिए कि मुझे क्या-क्या चाहिए, मैं किसमें कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकता हूँ, और आपको मिल जाएगा आपको कौन सा लेना है। ये पहला। दूसरा, ये जो मेरा सबसे ज़्यादा ब्लड प्रेशर बढ़ाता है, ये है कि कौन सा लेंस खरीदते हैं। ये सवाल बहुत ज़्यादा गलत सवाल है। इस सवाल का सीधा मतलब क्या, Photography का पी भी नहीं पता, क्योंकि इसका मतलब आप ये नहीं समझ पा रहे हो कि हर मिलीमीटर से हर काम किया जा सकता है। जैसे अगर आप 50 मिलीमीटर से किसी का पोर्ट्रेट कर रहे हैं, इसका ये मतलब नहीं कि आप 25 से नहीं कर सकते, बस उसका फील ऑफ व्यू अलग आएगा। जो मतलब फील है, जैसे कि चेहरा जो है कितना राउंडेड आता है वो अलग हो जाता है, लेकिन काम वो सब में करेगा। ये समझना ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि आपको टू हंड्रेड एम एम ही होगा तभी आप पोर्ट्रेट कर सकते हैं, आप 70 में भी कर सकते हैं। तो इसीलिए समझिए एफ स्टॉप जो हो गया, जितना शैलो डेप्थ ऑफ फील्ड हो गया, उसको भी आप ट्रिक कर सकते हैं। जैसे आपके पास एफ फोर का ही लेंस है, आप ऐसा किसी की कस्ट, अ, मतलब, अ, जो ऑब्जेक्ट है उसको दूर रखिए और बैकग्राउंड ऐसा रखिए कि वो और बहुत दूर हो जाए, देखिए उसमें भी आपको शैलो डेप्थ ऑफ फील्ड मिलने लगेगा। तो हिसाब वही रहता है कि ये फील चेंज करता है, इसीलिए कोई आपको नहीं बता सकता कि क्या करना चाहिए। जैसे गाइडलाइंस भले स्टार्टिंग के लिए बच्चों के लिए बोलते हैं, जैसे ऐसे भैया फिफ्टी एम एम से ट्राई कर लो, थर्टी फाइव एम एम से ट्राई कर लो। आज के टाइम में अच्छे खासे जूम लेंसेज आते हैं, उससे आप सारा काम कर सकते हैं। तो हिसाब यही समझिए कि ये आपको पता होना चाहिए कि आप करना क्या चाहते हो, ये कोई और नहीं बता सकता कि, क्योंकि बहुत लोग हैं जो टू हंड्रेड एम एम से भी उनका पोर्ट्रेचर से मन नहीं होता, वो फाइव हंड्रेड एम एम लेके पोर्ट्रेचर करते हैं, बहुत एकदम फ्लैट फीलिंग आती है, थोड़ा मेहनत लगता है, बहुत बड़ा जगह चाहिए जहाँ पे आप फाइव हंड्रेड एम एम का इस्तेमाल करें, क्लोज फिक्सिंग डिस्टेंस बहुत बड़ा होता है, लेकिन उसका फीलिंग एकदम अलग तरह का आता है। और कई जगह पे टू, अ, मतलब थ्री हंड्रेड इस्तेमाल करते हैं, कई जगह पे वह थोड़ा सा वो देना चाहते हैं कि बैकग्राउंड में आप कैसे ब्लेंड कर रहे हो, तो वो फिफ्टी एम एम करते हैं। तो इसे समझना जरूरी है कि ये आपको डिसाइड करना है सर, इसीलिए ये कभी किसी से मत पूछिए, क्योंकि मुझे या किसी भी और यूट्यूबर को नहीं पता कि आप क्या करना चाहते हो। और अगर आप पूछ ले रहे हैं और वो जवाब देते रहा है यूट्यूबर, तो स-, या यूट्यूबर या कोई भी टेक मैगजीन या कोई भी camera, अ, स-, अ, वो, वो अपने हिसाब से जवाब दे देगा कि मैं ऐसा करता तो मुझे ये सूट किया तो आप कर लो। और वो बात आपका क्रिएटिविटी की बैंड बजा देगा, क्योंकि आप दूसरे की क्रिएटिविटी पे चल रहे हो और हर इंसान का क्रिएटिविटी अलग होता है, उसीलिए तो क्रिएटिविटी कहा जाता है। लेकिन अगर आप एक का कॉपी पेस्ट करने लगे हैं, मतलब समझ लीजिए आप अपने आप को ज़बरदस्ती उसके मोल्ड में डाल रहे हो, ये सही बात नहीं है।
और जो डेप्थ ऑफ फील्ड जो है वो आप कंट्रोल करते हो। ज़रूरी नहीं कि आपने एफ टू पॉइंट एट का लेंस ले लिया तो हर फोटो एफ टू पॉइंट एट हो, आप उसको नीचे भी करके देख सकते हो। आपका आराम से अभी आ सकता है यार देखो एफ टू पॉइंट एट बहुत महंगा आ रहा है, एफ फोर प्रैक्टिकल है, एफ फोर से मेरा काम हो जा रहा है, मैं जिस तरह की शूटिंग्स करना चाहता हूँ एफ फोर एक्चुअली मेरे को सूट कर रहा है, लीजिए एफ फोर वाला ही ले लीजिए। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। और अगर मान लीजिए ये काफ़ी बड़ी बात है कि मतलब काफ़ी लोग कॉलेज से नहीं गुजरते हैं, मतलब Photography की प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं लेते और उनको आपको दिखेगा कि भैया आप 5 साल पहले से आप काम कर रहे हो फील्ड में, लेकिन आपकी ग्रोथ नहीं हुई, मतलब आपका फोटोज़ आ रहे हैं, थोड़ा सा बेटर हो रहा है, फ्रेमिंग सुधर रहा है, लेकिन आपका कुछ वैसा फील नहीं आ रहा कि हाँ आप प्रोफेशनल। आप, आपको पता चल जाएगा, अगर आप फोटोग्राफर हैं आपको पता चल जाएगा कि नहीं यार मैं 5 साल से कर रहा हूँ। आप बाकी चीज़ में इफिशिएंट हो गए होंगे कि कैसे फाइल निकालना है, कैसे देना है, वो सब आपका इफिशिएंट हो गया होगा। लेकिन जो एक होता है ना कि फील, आपका क्राफ्ट, जिसे कहते हैं ना क्राफ्ट आपकी नहीं इंप्रूव हो रही है, तो उस सब केसेस में सीधा मतलब था कि आप बस, अ, लोगों के कहे हुए चीज़ पे चल रहे हैं। जैसे किसी ने कह दिया कि भैया देखो टेलीफोटो एंड में, अ, पोर्ट्रेट बहुत अच्छा, आप टेलीफोटो में कर रहे हैं, प्रॉब्लम नहीं है, काम करता है, लेकिन आप समझ रहे हैं, आप अपने क्रिएटिविटी को आपने मार दिया वो उस करने के चक्कर में। तो आप देखोगे कि भैया मैं 5 साल पहले भी ऐसे ही फोटो लेता था, 10 साल बाद भी ऐसे ही फोटो ले रहा हूँ। ये बहुत गड़बड़ बात है और आने वाले टाइम में हर की क्रिएटिविटी को बढ़ाना पड़ेगा, नहीं तो एआई आप सभी की जॉब को सुहा कर देगा। देख लीजिए mobile almost, almost photography level तक पहुंचने पे आ गया है। आज से 5 साल आगे का मोबाइल फ़ोन के बारे में तो आप सोचना भी मत चाहिएगा। तो होता है कि आप सीखेंगे कैसे, अगर आप कॉलेज वॉलेज में नहीं गए हैं या Photography के ढंग से स्टार्ट टू फिनिश नहीं ट्रेनिंग लिए हैं तो कैसे कर सकते हैं। सस्ते में निपटाने का एक तरीका होगा कि आप सुपर जूम लेंस ले लीजिए। आपका ये, ये महंगा है, Photography महंगा है, ठीक है, शांति से, Photography एक महंगी दुनिया है, एक्सेप्ट कीजिए। तो सुपर जूम में जैसे कि एग्जांपल देता हूँ कि ऑलमोस्ट हर camera Company में इसका दाएं बाएं मिल ही जाएगा। जैसे कि ये एक है 24 टू 240। तो बात ये इतना बड़ा आपको रेंज दे देता है, क्वालिटी कम है, क्वालिटी कम है, लेकिन अगर आप स्टार्ट कर रहे हैं तो ये एम एम सिखाने के लिए बहुत बढ़िया है कि हर एम एम का एक फील होता है। जैसे कोई पूछेगा सर म्यूजिक वीडियो में किस तरह का हम फील है, अब वो डिपेंड करता है ना आप कैसा चाहते हो, ये क्योंकि एक ही फ्रेमिंग, मतलब कि मेरा कैरेक्टर हेड जो है इतना ही साइज रहेगा फ्रेम में, लेकिन आप उसको एटी एम एम से भी कर सकते हो, 50 से भी कर सकते हो, बस 50 में मेरा बैकग्राउंड अलग तरीके से दिखेगा। अब रहा बात की क्या वो आप चाहते हो, जैसे कि लिंकन पार्कर कोई वीडियो कर रहा है तो उसमें चाहते हैं कि वो लोग जो सेट डिजाइन करते हैं तो सेट दिखे, तो वो उस तरह का, अ, टेलीफोटो के पीछे नहीं भागते हैं। लेकिन आप कुछ दिखा जिसमें एकदम ड्रामेटिक है, एकदम, अ, आइसोलेशन आप दिखाना चाहते हैं, कैरेक्टर का फील दिखाना चाहते हैं, तो कोशिश की जाती है कि टेलीफोटो लिया जाता है कि एकदम बैकग्राउंड से वो एकदम उखड़ जाए, तो ऐसा फील आता है कि एकदम यार ये तो एकदम हवा में तैर रहा है, समझ रहे हैं? ये सब मेहनत की जाती है, यही सब फिल्म स्कूल में सिखाया जाता है। तो वो सब के लिए इसीलिए कोई सब सवाल पूछता है ना हमसे कि सब म्यूजिक वीडियो के लिए मेरा दिमाग घूम जाता है कि भैया ये क्या सवाल हो गया, तुम डिसाइड करो ना कि भाई तुमको क्या करना है, तुम क्या चाहते हो कि जो एक्टर एक्ट्रेसेस हैं, जैसे मान लिया आप रोमांटिक सॉन्ग बना रहे हो, आप चाहते हो कि वो, सिर्फ वही दोनों दिखें तो आप टेलीफोटो लोगे, आप चाहते हो कि नहीं वो, अ, एक जैसे खेत उत में है, खूब फूल वूल है, आप दिखाना चाह रहे हो, पूरा इमोशन दिखाना चाह रहे हो, तो आप वाइड एंगल के पीछे जाओगे।
तो ये सब आप करोगे कि मैं करूँगा? तो यही समझना ज़रूरी है। इसीलिए कभी भी जो पूछता है ना कि लेंस कौन सा लें, वो गड़बड़ है सर, वो गड़बड़ है, वो रास्ता ही गड़बड़ है, क्योंकि आपका एम एम और फोकल मतलब एपर्चर जो है वो आप डिसाइड करोगे आपके वर्क के हिसाब से, आप क्या करते हो, कैसे दिखाना चाहते हो, क्या इमोशंस इन्वोक करना चाहते हो, उसके हिसाब से। तो वही कर रहा हूँ, सबसे सस्ता तरीका, अगर आप फिल्म स्कूल नहीं जाना चाहते हैं, सुपर जूम लेके एक्चुअली प्रैक्टिस कीजिए, अलग अलग एम एम पे शूट कीजिए, एक ही चीज़ को अलग अलग तरीके से फ्रेम कीजिए, आपको खुद शौक हो जाएगी कि अच्छा इससे ये भी हो सकता है, इससे ये भी हो सकता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। और ये बात समझना ज़रूरी है कि कभी भी दो लेंस एक जैसा नहीं होता। जैसे कि अगर 70 टू 200 काफ़ी पॉपुलर लेंस माना जाता है हर camera में, चाहे वो camera सिस्टम है, चाहे वो कैनन हो, नाइकॉन हो, सोनी हो, सब में मिलता है। जैसे अगर आप कैनन का ही लेते हैं तो कैनन का दो आता है, सेवेंटी टू टू हंड्रेड जो उसका ई एफ के लिए, डी एस एल आर सब के लिए है, और उसका आर माउंट का जो, अ, मतलब मिररलेस के लिए सोनी का भी आता है। तो ये समझना बेहद ज़रूरी होता है कि कहने को सब सेवेंटी टू टू हंड्रेड है, कहने को सब एफ टू पॉइंट एट है, लेकिन वो अलग होगा। और वो भी आप छोड़ दो कि मैं तो कैनन सोनी कूद रहा हूँ। अगर मान लीजिए आप सोनी में देख रहे हो और सोनी में देख रहे हो कि भाई सिग्मा का भी है और सोनी का भी है, तो क्या दोनों सेम होगा? नहीं, कभी भी ऐसा नहीं होता है दो लेंस दो अलग मैन्युफैक्चर बना रहे हैं जिसका स्पेक सेम हो वो सेम हो। उसमें क्या क्या अलग हो सकता है? उसमें अलग हो सकता है वजन। अब वजन मायने रखता है कि जैसे आपको शुरू शुरू में जवानी का ज-, जोश चढ़ा रहा था तो हाँ भाई हम बड़का camera ले लिए, बड़का लेंस ले लिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बाद में जैसे जैसे आपका उम्र होता है आपका शरीर घटने लगता है। जब वो घटने लगता है तब आप वो एक एक ग्राम बचाने की कोशिश करो, भैया ये पाँच सौ, ए, मतलब एक किलो पाँच सौ ग्राम का लेंस है, ये एक किलो का लेंस है, आप शांति से डबल दाम भी होगा तो भी आप देने को तैयार हो जाओगे, भैया मेरे को पाँच सौ ग्राम वजन कम करना है, क्योंकि दिन भर ये करने में बैंड बच जाती है। फिर कीमत वो सबसे मायने रखता है, स्टार्टर्स के लिए सबसे मायने रखता है, क्योंकि अगर आप Photography में ठीक से कर रहे हो लोग के पास पैसा आ जाता है, आ जाता है, लोग कमा लेते हैं। अगर आप नहीं कमा पा रहे हो तो आपके साइड में कुछ गड़बड़ हो रहा है या आप शायद छोटे शहर में लटके हुए हो। तो दाम देखना होता है कि जैसे मान लीजिए आपके आसपास का इकोसिस्टम ऐसा है कि वहाँ पे आप ज़्यादा चार्ज नहीं कर सकते, कोई देगा ही नहीं, तो ऑब्वियसली आप दाम देख के सामान लोगे कि भैया समझ रहे हैं, इकोनो-, इकोनॉमिक्स मैच नहीं कर रहा है। साइज़ कितना बड़ा वजन है, जैसे कि, अ, कैनन अपना ये सेवेंटी टू टू हंड्रेड को थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ किया, क्यों? क्योंकि ये फोकस कर रहे थे कि साइज़ छोटा हो, ताकि इसीलिए देखिए कोलैप्सिबल दे, जबकि पुराने वाले में कोलैप्सिबल नहीं था। तो ये कोलैप्सिबल अब अगेन कुछ लोगों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा, जो लोग ट्रैवल बहुत करते हैं उनको साइज़ ज़्यादा मायने रखता है, तो हाँ भैया ये छोटा कर दो। फिर स्पीड कि ऑटो फोकस का क्या सिस्टम है, जनरली ये सब mark one, mark, mark one generally कचरा ही रहेगा, मार्क टू थोड़ा बेटर होता है, मार्क थ्री फोर बेटर हो जाता है। क्वालिटी, ग्लास जो इस्तेमाल किया गया उसकी क्या पॉलिश है, उसकी क्या कोटिंग है, वो सबसे डिपेंड करेगा। तो इसीलिए लेंस कभी नहीं पूछिए कि कौन सा लेना है। हाँ, आप अगर नहीं कंफ्यूज, नहीं श्योर हैं, नहीं थॉरली अंडरस्टैंड करते हैं, तो सुपर जूम लेंसेज पे फोकस कीजिए, उसको लेके आप ट्रेनिंग लीजिए अपने आप को, क्योंकि एक कारण है कि लोग फिल्म स्कूल जाते हैं, एक कारण है कि म्यूजिक वीडियो शूट करने के लिए अलग-अलग म्यूजिक प्रोड्यूसर्स का आपको फील आ जाएगा कि नहीं यार इसका अलग फीलिंग आ रहा है, इसका आप देखिएगा इसका अलग फीलिंग आ रहा है। कुछ उसका में देखिएगा कि आपको लगा सिर्फ कैरेक्टर ही फ्लोट कर रहा है, पीछे सब चीज़ बैकग्राउंड ब्लर हो गया, क्योंकि वो उस तरह का इमोशंस लाना चाह रहा है। वो इमोशंस गाने के साथ अगर ठीक से मिक्स करेगा तो फील आएगा, नहीं करेगा तो यार भाया नहीं, भाया नहीं। तो इसीलिए लेंस कभी मत पूछिए कि कौन सा लेंस खरीदना है। मेरा दिमाग बीपी हाई हो जाता है जब भी लोग पूछते हैं लेंस कौन सा खरीदना है। भैया तुम जानोगे ना कि तुमको कौन सा लेंस सूट करेगा, हम कहाँ से जानेंगे।
कभी भी लेंस मत पूछिए, क्योंकि लोग आपको बता देंगे तो वो अपना मतलब जो उनका एक्सपीरियंस है वो आप पे थोप देंगे और आपकी क्रिएटिविटी की वाट लग जाएगी। शांति से सुपर जूम लीजिए, ट्रेनिंग दीजिए अपने आप को, अगर आपको ऐसे नहीं हो रहा है तो। तो अब बात करते हैं दूसरा, ये और गया गुजरा क्वेश्चन है कि कौन सा सेटिंग करें, सर सेटिंग बता दो, सेटिंग। तो सेटिंग जो है ना, ये आपको समझना, हर सेटिंग कस्टम होता है हर शॉट के लिए। अगर आप अपने camera को ऑटो मोड में रखते हैं, आप दिन भर में फोटो खींचते रहिए, ठीक है, कुछ ज़्यादा मत कीजिए। आप कोई भी camera है लीजिए, ऑटो मोड में डालिए, आराम से जाइए, दिन में आप सुबह शाम दोपहर में रात को फोटो खींचिए। आप देखिएगा हर का सेटिंग से अलग अलग आएगा, हर का अलग क्यों अलग आ रहा है, क्योंकि वो कस्टम होता है, सीन को स्टडी करके हिसाब लगाया जाता है, आपको कोई बता नहीं सकता। जैसे कि एक ये सब बेवकूफ़ी वाली सवाल हो सकती है कि स्पोर्ट्स के लिए कौन सा शटर स्पीड है, डिपेंड करता है आप क्या शूट कर रहे हो। ज़रूरी नहीं कि जितने भी आप स्पोर्ट्स के Photography देखते हैं सबके सब वही होता है, बैट मार रहे हैं सबके सब वो नहीं होते। बहुत सारे होगा कि कोई खड़ा है, कोई घूर रहा है, कोई देख रहा है, कोई इस लाइक you know celebrate कर रहे हैं। वो बहुत सारे आपको सीन दिखे जिसमें क्रिएटर्स के केस में सेलिब्रेट वाला सीन पे ज़्यादा फोकस रहता है, ना कि क्योंकि वो कैच कर लिए, क्योंकि वो उतना अच्छा आता नहीं है, लेकिन ना सेलिब्रेट का कि पूरा टीम इंजॉय मार रहा है, तो उस टाइम स्लो शटर स्पीड था कि थोड़ा इमोशंस कैरी हो सके, मोशन ब्लर अच्छा से इमोशन कैरी करता है, तो उसको एडजस्ट करते हैं। इसीलिए ये अरे स्पोर्ट्स है फास्ट शटर स्पीड रखो, ज़रूरी नहीं है, ज़रूरी एकदम नहीं है। तो ये बात समझना ज़रूरी है कि फोटोग्राफर मूड के पीछे भागता है कि कैसे मूड है। पहला तो टेक्निकल साइड हो गया कि ठीक से एक्सपोज हो रहा है कि नहीं, दिख रहा है कि नहीं, ठीक है, वो पहला साइड है। दूसरा है मूड क्या है, वो लाना क्या चाहता है। जैसे कि आप कुछ कड़वा चीज़ दिखाना चाहते हैं, थोड़ा कड़वा दिखाना चाह रहे हैं कि जैसे प्रिजन वाले जितने होते हैं उसको ब्राइट सनलाइट में सूट क्यों किया जाता है, कड़वा दिखता है, देख के तो थोड़ा कड़वा फील आता है, तो वो उसी के लिए फोटोग्राफर को पैसा दिया जाता है। उसी लिए जो आप देखते हैं डायरेक्टर ऑफ Photography जो होती है मूवीज में, उनका वही काम होता है कि अच्छा प्रिजन ब्रेक दिखा रहे हैं, सब चीज़ एकदम हार्श दिखाएंगे, हार्श करने के लिए वो शटर स्पीड बढ़ा देंगे। तो ये आपको समझना पड़ेगा। कुछ कुछ होगा जैसे कि रोमांटिक्स मूवीज़ में आप देखेंगे कि एकदम थोड़ा फील है, चिल मार रहे हैं, साईफाई है, एकदम शार्प कट कट शार्प मारेंगे। तो यही समझना पड़ता है कि आपको एक्सपोजर ट्रायंगल तो टेक्निकली आना चाहिए कि आपको एपर्चर, आईएसओ और शटर स्पीड ये आपको आना चाहिए, और इसके हिसाब से आप सब्जेक्ट को देखिएगा जो आप खींचना चाह रहे हो उसके हिसाब से एडजस्ट कीजिए। और फिर जैसे जैसे आपकी टेक्निक बढ़ती जाएगी आप मूड के पीछे भागने लगे कि मैं मूड कौन सा दे रहा हूँ, क्योंकि ज़रूरी नहीं है, ये बात काफ़ी थोड़ा गलत फहमी मतलब कि हिस्टोग्राम एकदम परफेक्ट होना चाहिए, नहीं नहीं, Photography technology नहीं है, वो सैटेलाइट में लगता है, वो टेलीस्कोप में लगता है। आप जो कर रहे हैं वो हाफ आर्ट है, हाफ science है। तो science आपका ये संभाल रहा है कि आपका एक्सपोजर है कि नहीं, आर्ट ये है कि आप उसे कैसे कर रहे हो। जैसे कुछ कुछ केसेस में हो सकता है कि आप दिखाना चाहते हो कैंडल लाइट का मूड दिखाना चाहते हो, आप जरूरत से ज़्यादा आप ये कर सकते हो, एपर्चर को छोटा कर सकते हो, क्यों? ताकि उससे अगल बगल वाले बहुत सारा सीन दिखे, तो आपको एक्चुअली लगेगा नहीं ये कपल है, जैसे डाइनिंग टेबल पर कार है और कैंडल है, अगल बगल सब चीज़ डार्क है, फील आएगा, थोड़ा एक थोड़ा एक मूड एटमोसफेयर जिसको अंदर बनेगा, उसी के लिए आपको टका मिलता है। तो यही समझिए, ट्रायंगल समझिए टेक्निकल साइड के लिए, लेकिन मूड पे फोकस कीजिए, क्योंकि वो आपके photograph को ऐसा बना देता है कि कोई कॉपी पेस्ट नहीं कर सकता। क्योंकि बहुत सारे फोटोग्राफर्स का आप देखिए, दूसरे फोटोग्राफर भी वैसा ही है, तीसरे का भी वैसा ही है। क्यों? क्योंकि वो लोग मूड पे फोकस नहीं कर रहे। और जो प्रो हैं, जिनके नाम बनते हैं, जिनके किताब छपते हैं, जिनको करोड़ों में दिया जाता है पैसा, वो मूड पे फोकस करते हैं।
और हिसाब यही समझिए कि settings आपको ट्वीक करनी होती है कि जब तक आप जो चाह रहे हो वो ना मिले, ये समझना ज़रूरी है आप क्या दिखाना चाह रहे हो। इसलिए बोला कि ज़रूरी नहीं कि क्रिकेट आप देख रहे हो तो एकदम परफेक्ट शॉट पे, क्योंकि वो तो हर कोई कर रहा है, हर एमेचर वही कर रहा है। आप देखिए कुछ ऐसा देखिए कि सेकंड बैट्समैन खड़ा है एकदम चिल मार के, उस पर आप फोकस कीजिए कि वो क्या देख रहा है। आप ब्लर कर दीजिए हर चीज़, लेकिन सेकंड बैट्समैन क्या देख रहा है, अलग फील आ जाता है। जैसे सचिन तेंदुलकर का एक शॉट है जिसमें वो बैक से उनका टी शर्ट पर दिख रहा है तेंदुलकर, बहुत भयानक शॉट, मतलब मैं दिखाऊंगा फोटो सब लोग समझ जाएंगे कि वो कौन सा फोटो है। तो वही समझिए, बहुत ज़रूरी नहीं है कि जो आप देख रहे हो वही हो, कुछ बैकग्राउंड में भी होता है, दिमाग लगाना पड़ता है। और ये कोई भी ऐसा चीज़ नहीं है जिसको आप रिपीट कर सकते हैं कि मैंने जैसे चील का फोटो लिया, मेरा अगर टेली इंस्टाग्राम में देखिएगा तो आपको मिल जाएगा। ज़रूरी नहीं कि जो जो शॉट मैंने उस टाइम ले लिया था, ज़रूरी नहीं कि मैं दोबारा अगर चील की फोटो लेने की कोशिश करूँ वही सेटिंग काम करेगा। जैसे वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ में लोग बोलेंगे कि नहीं एकदम फास्ट होना चाहिए, ज़रूरी नहीं है। मान लीजिए क्योंकि जैसे चील का एग्जांपल दे रहा हूँ, चील डाइव कर रहा है तो इसका स्पीड बहुत ज़्यादा होता है, ग्लाइड कर रहा है तो स्पीड बहुत कम होता है। उस टाइम आप स्लो करके कर सकते हो ताकि आईएसओ आपका कम हो जाए, आईएसओ कम होगा नॉइज़ कम हो जाएगा, बढ़िया आएगा, डायनेमिक रेंज थोड़ा इंप्रूव हो जाएगा। या चिड़िया जैसे कहीं इस पर बैठा हुआ है, टहनी पे बैठा हुआ, आप चाहते हो कि बैकग्राउंड उसे ब्लर नहीं करे क्योंकि थोड़ा वो आइसोलेटेड लगने लगता है कि कहाँ है यार चिड़िया, मतलब जैसे कुछ कुछ फोटो ना सिर्फ चिड़िया दिख रही है, वो थोड़ा मतलब इंसाइक्लोपीडिया में डालने लायक फोटो है लेकिन फील नहीं आता, इमोशंस नहीं आते। लेकिन आप चाहोगे चिड़िया है ना दिखे थोड़ा अगल बगल की जंगल में चिड़िया है, तो आप चाहोगे कि एपर्चर जो है ज़्यादा छोटा ना कर, मतलब ज़्यादा बड़ा ना कर दिया जाए। तो वही समझिए, आपको वही समझना पड़ेगा, ट्विक करते जाना, टक टक टक, ये ट्रायंगल में तीनों चीज टक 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 आपको करते जाना है। जैसे मोबाइल सब में भी आप ट्राई कर सकते हो, इसीलिए तो इतनी सारी settings होती है। नहीं सोच लीजिए कि अगर एक सेटिंग परफेक्ट होता तो camera Company बनाने वाले गधे हैं जो इतनी सारी settings आपको देते हैं। वो सब शांति से बोलते हैं, ये सेटिंग परफेक्ट है, टेक इट एंड गो. तो वही समझिए, हर इन्वायरमेंट डिफरेंट होता है। कभी मत पूछिए जैसे वीडियो में जैसे कौन सा वीडियो सबसे, नहीं, वो सवाल ही गलत है, क्योंकि आपका लाइटिंग कैसा है, आपका लाइटिंग एलईडी वाला है कि सीएफएल वाला है, आपका लाइटिंग में जो एलईडी है उसका सीआरआई कितना है, आप उसके हिसाब से उसका वाइट बैलेंस है। जैसे मेरे केस में मैंने इसका ब्लू काफ़ी हटाया था कि क्योंकि मुझे अच्छा नहीं लग रहा था, थोड़ा पिंकिश, बहुत ज़्यादा पिंकिश आ रहा था, तो मैंने उसका वाइट बैलेंस को कस्टम चेंज कर दिया है। तो आपको भी ऐसा करना पड़ सकता है, आपको कुछ और करना पड़, आपका हो सकता है नहीं उल्टा आ रहा है कि भैया ज़रूरत से ज़्यादा नीला आ रहा है, आप उसे थोड़ा लाली बढ़ाना चाह रहे हो, तो वही बात होती है, उसी चीज़ का आपको पैसा दिया जाता है। तो ये कभी नहीं पूछे कौन सा सेटिंग है, क्यों वो सेटिंग किया, इस पर ज़रूर ध्यान दीजिए कि अच्छा जैसे कोई साइकिलिस्ट का फोटो देखें बहुत तेज है, वो शटर स्पीड कम किया, क्यों? ताकि मोशन ब्लर दिखे। मोशन ब्लर को आप हटाना ज़रूरी नहीं होता है, अगर उसको अच्छा से आप इस्तेमाल कर सकते हो उससे आप फीलिंग कन्वे कर सकते हैं। इसलिए कई बार पिक्चर में होगा ना कि जब कोई भी कैरेक्टर को दिखाया जाता है कि वो ड्रग्ड है तो हर चीज़ मोशन ब्लर बढ़ा देता है ताकि थोड़ा फीलिंग आने लगता है कि अरे भैया नॉजिएटेड है। उसी पे फोकस कीजिए, कभी भी मत पूछिए किसी सेटिंग क्या किया। उसका सीधा मतलब होता है कि आपका एक्सपोजर ट्रायंगल का अंडरस्टैंडिंग कमजोर है, उस ट्रायंगल का अंडरस्टैंडिंग बढ़ाइए और फिर उससे आप बेसिक फोटोग्राफर बनते हैं। बेसिक से ऊपर प्रो फोटोग्राफर बनने के लिए आपको मूड पे फोकस करना पड़ेगा।
अब बात करते हैं ये जो मतलब इंडियंस में काफ़ी ज़्यादा आता है, अ, मुझे भी आता है ऐसा, मैं नहीं कहूँगा कि मेरे में नहीं आता था, लेकिन अब उम्र होने के बाद थोड़ा समझ में आ गया कि ऐसा नहीं होता है। Cheap Option, सस्ते में बता दीजिए सर, सस्ते में आप हमको चाहिए कि जो एकदम बढ़िया सा है, हमको फरारी चाहिए लेकिन हमको दाम देना है मारुति 800 जैसा। तो हिसाब वही समझिए कि प्रो इक्विपमेंट सस्ते में कैसे लाएं, हर कोई सस्ते में कैसे कर ले। सर मेरे को 1 लाख में सब चीज़ हो जाएगी, सर 2 लाख में सब चीज़ चाहिए, कुछ नहीं होगा भाई, उसमें चिल्लर छुट्टा भी नहीं आएगा। और इसीलिए मैं एकदम क्लियर कर देना चाह रहा हूँ कि सस्ती चीज़ सस्ते हैं किसी कारण से। जैसे कि ब्लैक मैजिक camera अगर लोग लेते हैं तो वो कहते हैं अरे सारा फंक्शन सब ये है। जहाँ उनको समझ आता है कि उसकी बैटरी लाइफ एकदम भगवान भरोसे, तब दिमाग खराब होता है। जहाँ समझ में आता है कि भैया बिना उसमें एस एस डी, सैमसंग का एस एस डी खरीदे बिना आप उसमें ज़्यादा देर रिकॉर्डिंग नहीं कर रहे, तब दिमाग खराब होता है लोगों का। तो ये सब आपको सोचना पड़ता है, बैलेंस करना पड़ता है। हर कंपनी अगर कोई कम दाम का इक्विपमेंट बना रही है तो वो उसको अपना नुकसान करके वो नहीं बेचेगी। तो हिसाब ये समझना पड़ता है कि वो सस्ता है तो कोई कारण है उसका सस्ता होने का। तो ये आपको समझना होता है कि सस्ते में हर चीज़ नहीं मिलेगा। तो हिसाब वही समझिए। और बहुत सारा हिडन कॉर्नर कटिंग्स होते हैं, जैसे एग्जांपल के तौर पे आपका बहुत अच्छा आप ये ले लिए, ऑटो फोकस एल्गोरिदम अच्छा नहीं था क्योंकि कंपनी ने मेहनत नहीं किया उतना। कंपनी को लगा नहीं यार मतलब हम अगर सब चीज़ ये अच्छा दे दें, उसके बाद ऑटो फोकस भी अच्छा दें, उसमें बहुत खर्चा लगेगा। जैसे पैनासोनिक के फुल फ्रेम camera जो आ रहे थे, सब चीज़ बेटर था हर मामले में, हर मामले में वो तीनों से आगे था ऑटो फोकस के लिए, लेकिन वो कॉन्ट्रास्ट बेस पे चले गए थे क्योंकि सस्ते में नहीं पड़ रहा था। तो ये समझिए हमेशा कॉर्नर काटा जाता है, कोई भी सस्ता इक्विपमेंट में कोई ना कोई कॉर्नर कटा हुआ, जैसे कैनन आरपी काफ़ी सस्ता फुल फ्रेम है, लेकिन उससे ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस आपको उसके ए पी एस सी में मिल जाएगा। लीजिए भैया लटक गया, ऐसा क्यों? क्योंकि वो फुल फ्रेम सेंसर में तो खर्चा दे दिए, लेकिन उसमें जो प्रोसेसर लगा है वो आदम जमाने का डी एस एल आर प्रोसेसर है, और जो ए पी एस सी जैसे आर सेवन आर टेन ऐसे अगर कुछ है, उसमें उन्होंने ये दे दिया कि एकदम डी एक्स प्रोसेसर दे दिया जो हाईएस्ट एंड लेटेस्ट है। तो ये समझना बेहद ज़रूरी है, कोई भी चीज़ सस्ता है तो उसका कारण है सस्ता होने का। और Photography एक एक्सपेंसिव फील्ड है, ये आप एक्सेप्ट कीजिए। इसमें बहुत लोग आपको मूर्ख बनाने के लिए बोल सकते हैं कि नहीं नहीं सस्ते camera से भी काफ़ी, सस्ते camera से वही लोग अच्छा निकाल पाते हैं जो बहुत एक्सपीरियंस होते हैं, और जो बहुत एक्सपीरियंस होते हैं जनरली उनके पास ये सब camera रहता है। तो ये बात समझिए, वो बात है कि होता है ना कि अगर आप स्किल्ड हो, ट्रेंड हो तो आप निकाल सकते हो। बात है कि क्या आपने कभी भी देखा है स्किल्ड ट्रेंड प्रोफेशनल जो कि मतलब रोजी रोटी हो, चाहे वो मूवी शूट कर रहा हो, चाहे वो अपना वेडिंग कर रहा हो, जहाँ उसका ढंग का पैसा उसको दिया जा रहा है काम के लिए, कभी आपने उसको देखा है कि वो गया गुजरा इक्विपमेंट इस्तेमाल कर रहा है? कभी भी? मतलब अगर आपको सिनेमा ग्रेड का इक्विपमेंट्स के बारे में बात करें, वो सब करोड़ों में आते हैं। आ रही है कुछ कुछ camera इतना महंगा होता है आप खरीद नहीं सकते सर, आप खरीद ही नहीं सकते, वो रेंट करके लेना पड़ता है। जिसमें एंड गेम शूट किया गया था वो सिक्सटी फाइव एम एम वाला सेंसर है उसका, रेंट कीजिए सर, खरीद नहीं सकते आप। आपकी तो, आप एम सी यू तब भी आप नहीं खरीद सकते, नहीं सर, वो सिर्फ रेंट में आपको मिलेगा, और भी बहुत बड़ा इंश्योरेंस लेने के बाद। तो हिसाब वही समझिए कि ये फील्ड महंगा है और कारण है कि जितने भी प्रोफेशनल वाइल्ड लाइफ photographer हैं जो आप क्रिकेट वाले में देखते हैं साइड में, उतना महंगा महंगा camera इक्विपमेंट क्यों ले रहे? कोई कारण है उसका, बेवकूफ़ नहीं है, उन्हें पैसा काटना नहीं है। जैसे शादी में कई बार होगा कि काफ़ी लोग जो है ना बड़ा बड़ा लेंस लेके घुस जाते हैं, क्यों? ताकि देखने वाला उसको साइकोलॉजिकली लगे अरे इसका बड़ा है यानी इसका अच्छा होगा। अगेन ये डम साइकोलॉजी है लेकिन है। और अगर आप क्लाइंट को सेल कर पाते हो अपने आप को अच्छे से, क्लाइंट आपको पैसा देने में दर्द उसको कम होता है, उसको लगता है नहीं नहीं यार बड़ा लाया यार, थोड़ा पैसा बनता है उसका।
तो हिसाब वही समझिए कि जो लोग खर्च कर रहे हैं वो कारण है। क्या आप एक गए गुजरे इक्विपमेंट से कर सकते हैं बहुत अच्छा काम? हाँ, लेकिन आपके पास बहुत स्किल होना चाहिए। और जितने भी लोग के पास वो स्किल है वो हमेशा गया गुजरा camera as a second camera रखते हैं कि भैया अगर मेरा मेन camera लटक के, जो कि हो सकता है टेक्निकल चीज़ है, गड़बड़ हो सकता है, या ऐसा हो सकता है कि इस तरह का उनका main wild life photography gear बम बम है, हष्ट-पुष्ट तंदुरुस्त है, और फिर जब वो ट्रैवल जाते हैं तो एक छोटा सा ए पी एस सी ले लेते हैं, वो आपको देखने को मिल जाएगा। तो इसीलिए यही समझिए कि आपको पता होना चाहिए कि आपको क्या चाहिए। ये मुंह खोल के मत बोलिए कि हमको four K sixty F P S cinema level का रॉ चाहिए। आपके पास है हार्ड ड्राइव टेराबाइट्स और टेराबाइट्स के ऊपर का, पेटाबाइट्स में आपके पास स्टोरेज होना चाहिए, तब जाके आप रख पाइएगा। मिलने को तो आपको ब्लैक मैजिक में वही मिल जाएगा, लेकिन क्या आप उस फाइल को स्टोर कर पाइएगा? ये सोच रहे हैं कि वो कई गीगाबाइट फाइल पर मिनट खाता है, कई गीगाबाइट कई मिनट में खा जाता है। मतलब वन ट्वेंटी एट जी बी का कार्ड उसमें कुछ मिनट भी नहीं टिकेगा। आई थिंक आठ या साढ़े आठ मिनट में स्वाहा हो जाएगा। समझ में? इसीलिए आप क्या चाहते हैं और आप उसके लिए कितना पे करना चाहते हैं। जैसे कि आ, मुझे चाहिए कि आ, मैं एक ऐसा camera लूँ जो काफ़ी अच्छा से एवरेजिंग सब चीज़ को कर सके। तो मैं ए सेवन मार्क फोर के बारे में अगर बात करता हूँ तो मेरे सारा काम कर सकता है, लेकिन उसका साइड इफेक्ट है four K sixty F P S में वो क्रॉप कर देता है। क्या उससे मुझे दिक्कत होगा? नहीं, उतना दिक्कत नहीं होगा, मैं मैनेज कर सकता हूँ। लेकिन क्यों मुझे उसमें वो चाहिए था कि भैया यू एस बी सी से वो डायरेक्ट वीडियो आउटपुट दे दे, मुझे ज़बरदस्ती का एक H D M I capture नहीं लगाना चाहता हूँ। उसमें है बाय डिफ़ॉल्ट फंक्शन, बल्ले बल्ले। और मान लीजिए कि उसमें क्योंकि लिमिट है कि सिर्फ फुल एच डी ही देता है वो, मान लीजिए कि कल को आने वाले टाइम में जो हमारे स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म्स हैं वो बोलते हैं कि भैया हम फोर के अच्छे से एब्जॉर्ब कर पाएंगे। अभी फोर के में फील नहीं आता, बिट रेट बहुत कम है, फोर के में एब्जॉर्ब करें आप दीजिए तो हम अच्छे से कर लेंगे। मैं H D M I output से कर रहा हूँ, उसका H D M I full size है, तो मुझे तार टूटने का टेंशन नहीं रहेगा। तो यही सोचिए कि आपको क्या चाहिए और आप उसके लिए कितनी कीमत देने को तैयार हैं, क्योंकि मिलता सब है। और ये गलती से मत सोचिए कि सस्ते में काम नहीं पड़ता है, सस्ते में नहीं पड़ता तो महंगी कंपनी ही नहीं बनाती ना, कंपनी को थोड़े कुत्ता काटा है, कंपनी ही नहीं बनाती। और इसीलिए कभी भी प्रोफेशनल्स जो मतलब बम बम कमा रहे हैं ढंग से, जिनका नाम देखें, हमेशा उनका इक्विपमेंट, मतलब हाँ वो इतना कमाते कि इक्विपमेंट उनके लिए छोटी चीज़ हो जाती है कि हाँ भाई ए, मैंने ले लिया था यार, वो फील नहीं आया तो मैंने दूसरा ले लिया, अटैची रखा है, हाँ भाई आठ दस लाख का तो अटैची है उसमें। तो ये समझने वाली बात होती है, सस्ता ऑप्शन सस्ता एक कारण से है। कभी मत एक्सपेक्ट कीजिए अगर कोई camera कंपनी आपको दे रही है, ये हो सकता है कि technology बहुत आगे आ गई, जैसे कि आज के टाइम में ए सेवन मार्क फोर जो है two thousand five hundred dollar का है, उसमें जो फीचर्स है वो आप चार साल पहले कितनों पैसा दे देते आपको नहीं मिलता। ये बात सच है, technology आगे जैसे बढ़ते जाती है कॉस्ट घटते जाता है, लेकिन कभी भी रिलेटिव टाइम में ऐसा नहीं होगा। यानी कि जिस टाइम में ए सेवन है तो उस समय में ए वन भी है, ए वन और ए सेवन को उसी जनरेशन का कंपेयर कीजिए तब आपको लगेगा। हाँ, कल को आराम से ऐसा हो सकता है आने वाले आठ या दस साल बाद कि ए वन का परफॉर्मेंस आपको बहुत सस्ते में मिल जाए, लेकिन वो दस साल बाद होगा। तो ये समझना बेहद ज़रूरी है कि सस्ते में अच्छा इक्विपमेंट नहीं आता। अगर वैसा होता तो कोई भी बनाता ही नहीं महंगा इक्विपमेंट।
तो ये है सब मेन मेन क्वेश्चन जो आपको कभी नहीं पूछना चाहिए एज ए photographer. तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन गलत सवाल के बारे में। जो सवाल का सीधा मतलब होता है कि आपको Photography की ही समझ नहीं हो रही है और उससे आप बहुत बुरे केस में आप लटक सकते हो कि आपकी ग्रोथ नहीं हो रही है, आप पाँच साल से कर रहे हो लेकिन आपकी ग्रोथ नहीं हो रही है। तो उम्मीद करता हूँ ये सब, ये वीडियो आपको थोड़ा सा हेल्प किया हो, थोड़ा अंडरस्टैंडिंग में। अगर ऐसा है आपको कुछ सीखने को मिला, कुछ समझ में आया, अगर ऐसा है तो लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना नापसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कॉमेंट लिखे, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करूँगा। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।